नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। दोस्तों, आज की नोटिफिकेशन आ रही है एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन यानी कि ESIC की तरफ से। इन्होंने जो है स्टेनोग्राफर के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकाली है। तो चलिए डिटेल में बात करते हैं इस नोटिफिकेशन की, इसकी eligibility criteria, selection procedure, syllabus और पे स्केल क्या होने वाला है। डिटेल में बात करने से पहले आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, जो करियर गाइडेंस और लेटेस्ट जॉब अपडेट चाहता है वो हमारे इस चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पे हम daily job related video upload करते रहते हैं। तो देखो, नोटिफिकेशन तो आउट हो चुकी, लेकिन एप्लीकेशन जो है 15 जनवरी से यहाँ पे भरने शुरू होंगे और लास्ट डेट जो है 15 फरवरी होने वाली है। उसके बाद में एप्लीकेशन की फ़ीस की अगर बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए इन्होंने जो है पाँच सौ रुपये रखी है और एससी के लिए यहाँ पे दो सौ पचास रुपये रखी है और ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए भी दो सौ पचास रुपये होने वाली है। Pay the examination fees through debit card, credit card, net banking के द्वारा पे कर सकते हैं। उसके बाद में एज की क्राइटेरिया यानी कि एज लिमिट की बात करें तो 1825 यहाँ पे एज लिमिट होने वाली है एमटीएस पोस्ट के लिए और 1827 होने वाली है यूडीसी पोस्ट के लिए और स्टेनोग्राफर के लिए। एज रिलैक्सेशन भी है, वो रूल्स के अकॉर्डिंग होने वाला है। उसके बाद में बात करें, देखो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी, तो वैकेंसी काफ़ी वैकेंसी होने वाली है, यहाँ पे 3600 पोस्ट होने वाली है। तो पोस्ट नेम तीन तरह की यहाँ पे पोस्ट होने वाली है, अपर डिवीज़न क्लर्क यानी कि यूडीसी, स्टेनोग्राफर यानी कि स्टेनो और मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस। इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो अपर डिवीज़न क्लर्क के लिए इन्होंने जो है बैचलर डिग्री मांगी है, कोई सी भी स्ट्रीम से आपके पास बैचलर डिग्री होनी। पोस्ट होने वाली है आपकी स्टेनोग्राफर की, इसमें आपको जो है ट्वेल्थ आप इंटरमीडिएट होने चाहिए। फिर मल्टीटास्किंग स्टाफ में भी आप जो है हाई स्कूल चल जाए। उसके बाद में बात करें स्टेट वाइज वैकेंसी की, तो आपकी डिस्प्ले पे शो हो रहा होगा कैटेगरी और स्टेट वाइज वैकेंसी आपकी डिस्प्ले पे शो हो रही होगी कि कौन से जो है स्टेट में कितनी वैकेंसी है और कितनी कितनी पोस्ट कैटेगरी के लिए कितनी कितनी यहाँ पे वैकेंसी होने वाली है। उसके बाद में जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है और एलिजिबल है, लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कुछ इंस्ट्रक्शन आपके डिस्प्ले पे भी शो हो रहे होंगे, ये इंस्ट्रक्शन एक बार आप अच्छे से पढ़ लें और लिंक पे क्लिक करके जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है और एलिजिबल है वो इस फॉर्म को अप्लाई कर दें। तब तक के लिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank.